आज देवर्षि नारद जयंती है। आद्य पत्रकार के नाते हम सब उनको जानते हैं, इसलिए नारद जयंती के निमित्त देश के सभी पत्रकार मित्रों को हार्दिक अभिनंदन और हार्दिक शुभेच्छाएं। अपना देश कोरोना के संकट से जूझ रहा है। यह संकट दुनिया भर में व्याप्त है, परंतु भारत की लड़ाई दुनिया के लड़ाई से थोड़ी अलग है। अनेक देशों में सरकारी व्यवस्था के द्वारा वो देश इससे जूझ रहे हैं, परंतु भारत में सरकार के साथ-साथ समाज का भी सहभाग उतना ही महत्व का है और लाखों लोग अपने प्राण संकट में डालकर समाज के लोगों की सहायता कर रहे हैं। ऐसा दृश्य भारत के बाहर बहुत कम देशों में देखने को मिलता है। संघ के स्वयंसेवक ही करीब सड़सठ हजार स्थानों पर साढ़े तीन लाख कार्यकर्ता है इस कार्य में सक्रिय है और करीब पचास लाख से अधिक परिवारों को सहायता पहुंचा रहे हैं। संघ के स्वयंसेवकों के अलावा अनेक अन्य सामाजिक संस्थाओं के कार्यकर्ता भी लाखों की संख्या में इस कार्य में सक्रिय है। अनेक नए लोगों ने जो संघ के स्वयंसेवक नहीं है, उन्होंने भी संकट काल में संघ के साथ काम करने के लिए अपनी इच्छा व्यक्त की है और वे सक्रिय हो गए हैं। यह भारत की विशेष परंपरा है, क्योंकि भारत की रचना ही सदियों से ये समाजों पर आधारित रही है। ये कभी पश्चिम के अनुसार राज्य पर आधारित नहीं थी। We never had a state based nation. या समाज आधारित हमारी सारी व्यवस्थाएं होती थी और राजा भी समाज का अंग था और जो समाज अपनी आवश्यकताओं के लिए राज्य पर कम से कम अवलंबित है, स्वयं अपनी व्यवस्थाएं करता है, ऐसे समाज को रविंद्रनाथ टैगोर ने स्वदेशी समाज कहा है। योगायोग से आज रविंद्रनाथ ठाकुर की भी जयंती है। तो पत्रकारिता करते समय पत्रकार भी समाज का अंग है। मैं इस समाज का अंग हूं, समाज से अलग नहीं हूं। यह भावना पत्रकारों के मन में अपने पत्रकारिता करते समय रहनी चाहिए। <clears throat> ये रहती है तो मेरा समाज है और ये ऐसा समाज जो अपने प्राण संकट में डालकर सर, समाज की सहायता कर रहा है, ये विशेष बात है। जैसे सुरक्षाकर्मी है, डॉक्टर्स है, नर्सेज स्टाफ है, ये सब अस्पतालों में काम कर रहे हैं, उनको उसका वेतन मिल रहा है, उनकी ड्यूटी भी है, फिर भी अपनी जी जान से वे लोग काम कर रहे हैं, यह तो सराहनीय है ही। परंतु जिनको इसका कोई वेतन वगैरह नहीं मिलने वाला है, फिर भी अपना प्राण संकट में डालकर जिस प्रकार से समाज के लोग इसमें सहयोगी हो रहे हैं, सहकार कर रहे हैं, यह विशेष बात है। यह समाज को अपना मानकर ये लोग कर रहे हैं, ऐसा समाज एक दिन में तैयार नहीं होता है। अनेक वर्षों के पीढ़ियों के प्रयत्न के बाद ऐसा समाज गढ़ता है। समाज स्वतंत्र एक ऑर्गेनिक यूनिट है, ऐसा मानते हैं। जब गुजरात में प्लेग का प्रकोप हुआ था, तब मैं वहां प्रांत प्रचारक था। तो प्लेग के डर से वहां के अनेक डॉक्टर्स जो वहां के समाज से अपना धन कमाकर अपना गुजारा चलाते थे, वे डर के मारे वहां से अपने अपने कार्य लेकर सूरत के बाहर भाग रहे थे। और नेशनल मेडिकोज ऑर्गेनाइजेशन नाम का संगठन जो संघ के स्वयंसेवक चलाते, उनके डॉक्टर्स अहमदाबाद से अपनी कारों में बैठकर सूरत की तरफ जा रहे थे। बीइंग डॉक्टर्स उनको पता था वहां जाने में रिस्क क्या है, लेकिन ऐसे कार्यकर्ता तैयार होना एक दिन में नहीं होता है। तो ये समाज को गढ़ा जाता है, इसके माध्यम से ये समाज ऐसे काम में सक्रिय होता है। इसलिए पत्रकारिता करते समय यह जो समाज का आपस का जो ताना बाना है, इसको सुदृढ़ हो, यह अधिक व्यापक बने, इसको उधेड़ना नहीं है, इसको बिखरना नहीं है, इस बात को ध्यान में रखकर ही अपनी अपनी पत्रकारिता करनी चाहिए। केवल न्यूज़ देना यह हमारा काम नहीं है। तो समाचार के साथ साथ हमको समाज को जानकारी भी देनी है, हमको समाज को समाज को सावध भी करना है, हमें उन्हें चेतावनी भी देनी है, उनका प्रबोधन करना है, ताकि गलत काम जो रिपोर्ट हो रहे वे वो न करें, अच्छे काम करने में उन्हें प्रेरणा मिले, अच्छे काम करने वालों को प्रोत्साहन मिले। ये सारी बातें अपने पत्रकारिता करते करते हम लोग कर सकते हैं।